ish video में हम जानेंगे कि आप amazon से अपनी order history को hide kaise kar skte hain या delete kaise kar skte hain. तो पहली बात तो ये कि आप अपनी amazon history को delete नहीं कर सकते, लेकिन hide ज़रूर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर जब भी हम अपनी amazon अकाउंट में आते हैं और यहाँ पर योर ऑर्डर्स पे क्लिक करते हैं, तो हमने जो भी amazon से ऑर्डर किया होता है सामान या कोई रिचार्ज किया होता है, उस उन सभी की यहाँ पर डिटेल आ जाती है, ठीक है। तो आप इस लिस्ट में से अगर किसी ऑर्डर को, किसी चीज़ को hide करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, चलिए हम जानते हैं। तो यहाँ पर ये एक ऑर्डर है, इसको हम hide करके आपको दिखाएंगे, जो कि 24 मई 2021 को लगभग यहाँ यहाँ पर 4 से 5 महीने पहले ऑर्डर किया था मैंने। ये आपका ऑर्डर चाहे कितना भी पुराना हो, आप उसको hide कर सकते हैं, पहली बात तो ये, ठीक है। इसके लिए क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में एक ब्राउज़र डाउनलोड करना पड़ेगा। ये puffin browser है, ठीक है, इसी में ये तरीका काम करेगा। अगर आपके पास कंप्यूटर है तो आप कंप्यूटर में भी ये तरीका काम में ले सकते हैं। अगर आपके पास मोबाइल है, मोबाइल में आप करना चाहते हैं तो आपको ये ब्राउज़र अपने मोबाइल में डाउनलोड करना पड़ेगा। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में जाकर मैंने लिंक दे रखा है, आप उस लिंक पर क्लिक करके भी इस ब्राउज़र को अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल हमने इसको पहले से डाउनलोड कर रखा है, इसको हम ओपन करेंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले अमेज़न डॉट इन की वेबसाइट पर आ जाना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपने amazon अकाउंट को लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है। जब आप लॉगिन कर लें तो उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको 3 डॉट्स मिलेंगे, आपको इन पर क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट, इसके सामने ये जो ऑप्शन है आपको इसको ऑन कर देना है। जब आप इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर amazon की जो वेबसाइट है वो जिस प्रकार से कंप्यूटर में ओपन होती है, ठीक उसी प्रकार से आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगी। हमने पहले से इस डेस्कटॉप मोड को इनेबल कर रखा है। अभी आपको यहाँ पर अपने अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर योर ऑर्डर्स पे क्लिक करना है। अभी आपने जितने भी ऑर्डर्स किए होंगे वो सभी आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पर जो हमने ऑर्डर किया था पेन ड्राइव का था एक, वो यहाँ पर 4 से 5 महीने पुराना था, तो हम इस पर क्लिक करके यहाँ पर 2021 सिलेक्ट करेंगे ताकि 2021 में जितने भी ऑर्डर हमने किए हैं उन सभी की यहाँ पर लिस्ट आ जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रही ये पेन ड्राइव, इसको हम hide करेंगे। इसको hide करने के लिए देखिए क्या करना है आपको, नीचे यहाँ पर देखिए आपको आर्काइव ऑर्डर का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। ये देखिए, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अभी अगर हम इसको वापस वापस हम इस पर क्लिक करते हैं, अभी देखिए यहाँ पर एक मैसेज शो हो गया है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा एक अकाउंट से अपने अकाउंट से 500 ऑर्डर्स को आर्काइव कर सकते हैं। और आर्काइव का मतलब है कि आप अपने ऑर्डर को सिर्फ hide कर रहे हैं। आप चाहें तो इन ऑर्डर्स को वापस आकर देख सकते हैं और अनहाइड भी कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर इस ऑर्डर को आर्काइव करेंगे। उसके बाद ये जो ऑर्डर है हमारी order history से hide हो जाएगा, दिखाई नहीं देगा वहाँ पर। और अगर आप खुद आकर इसको चेक करना चाहें तो कैसे चेक कर सकते हो वो भी हम आपको बाद में बता देंगे। तो यहाँ पर देखिए हम सिंपली यहाँ पर नीचे जो है आर्काइव ऑर्डर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद यहाँ पर देखिए हमारा जो ऑर्डर है वो आर्काइव हो चुका है सक्सेसफुली। अगर अभी हम यहाँ पर देखें तो जो पेन ड्राइव वाला ऑर्डर था वो दिखाई नहीं देगा। अगर हम वापस अमेज़न एप्लीकेशन में आकर देखें, यहाँ पर इसको चेक करें तो यहाँ पर देखिए लास्ट छः मंथ्स के जो हिस्ट्री है, order history, वो यहाँ पर दिखा रहा है। और हम नीचे जाकर देखें तो ये पेन ड्राइव दिखा रहा है, लेकिन अगर हम इसको रिफ्रेश करेंगे एक बार, फिर से हम इसको एक बार रिफ्रेश करें तो ये जो ऑर्डर है यहाँ से हाइड हो जाएगा। ये देखिए आप देख सकते हैं वो जो ऑर्डर हमने किया था मई महीने में वो यहाँ से गायब हो चुका है। ठीक है, यहाँ पर अगर हम फिल्टर करके आपको दिखाएं लास्ट 2021 के दिखा देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पेन ड्राइव का ऑर्डर यहाँ पर नहीं है, वो हाइड हो चुका है। अगर आप इसको वापस अनहाइड करना चाहें, वापस शो करवाना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, चलिए वो भी हम जान लेते हैं। यहाँ पर आपको फिर से अमेज़न की वेबसाइट पे आना है, आपको फिर से अपने अकाउंट पे क्लिक करना है, your orders पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको सिंपली इस थ्री मंथ्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको आर्काइव ऑर्डर्स का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप अपने उस ऑर्डर को देख सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पर अनआर्काइव ऑर्डर पे क्लिक करके इस ऑर्डर को जो है अनहाइड भी कर सकते हैं। उसके बाद आपका ये जो ऑर्डर है वो नॉर्मल जो order history है उसमें दिखाई देना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, तो इस प्रकार से आप अपनी amazon order history से किसी भी ऑर्डर को हाइड कर सकते हैं, छिपा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.